Hey everyone, welcome back again to my YouTube channel Learn Biology Concept. So how are you all guys? I hope all of you are well. So everyone, today we will discuss about urine formations, right? जो किसके अंडर आता है, एक्सक्रीशंस के अंडर आता है। और इसमें आज हम लोग कौन कौन से टॉपिक देखने वाले हैं, glomerular filtrations, selective reabsorptions and tubular secretions. Okay, so आज हम लोग थ्री टॉपिक्स इसमें कवर करने वाले हैं एवरीवन। फिल्ट्रेशंस कैसे होता है, फिल्टर कैसे होता है, रीएब्जॉर्ब क्या होता है और सिक्रीशंस कैसे होता है। ओके, तो चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। सो एवरीवन, हमारे यहाँ से शुरू फिजियोलॉजी ऑफ यूरिन फॉर्मेशन, ठीक है। These all three stages involve in the process of urine formations. Urine formations में ये तीन प्रोसेस क्या इन्वॉल्व होता है। फर्स्ट है ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, जिसको अल्ट्रा फिल्ट्रेशन भी बोलते हैं, सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन, और तीसरा है ट्यूबुलर सिक्रीशंस। ओके, अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं। सो एवरीवन, ये है हमारा नेफ्रॉन का डायग्राम, ठीक है। नेफ्रॉन किसको बोलते हैं? Nephron, nephron single unit of kidney is called the nephron. Okay, kidney के यूनिट को क्या बोलते हैं? नेफ्रॉन बोलते हैं, राइट। सो ये हमारा सिंगल नेफ्रॉन्स का एग्जाम ए डायग्राम्स है। सो आप यहाँ देख सकते हो। एंड ये है कॉर्टिकल, कॉर्टिकल रेडिएट आर्टरीज है, ठीक है। ये कॉर्टिकल रेडिएट आर्टरीज है। ये है ग्लोमेरुलर कैपिलरीज, ये इफरेंट आर्टरियोल, ये, ये साइड वाला है एफरेंट आर्टरियोल्स, ये है ग्लोमेरुलर कैप्सूल्स, ये जो ऊपर से है जो कैपिलरीज को ग्लोमेरुलर कैपिलरीज, कैपिलरीज के ऊपर, कैपिलरीज के ऊपर जो ये कवर किया वो क्या है, ग्लोमेरुलर कैप्सूल्स। ये जो नीचे गया है रेस्ट ऑफ रेनल ट्यूब्यूल्स, और ये जो हमारे इफरेंट आर्टियोल्स क्या है, ये नीचे की ओर गया तो उसको क्या बोलेंगे, पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज। अंत में क्या कॉर्टिकल रेडिएट वेन्स है, ठीक है। सो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, ठीक है। Water and solutes smaller than proteins, ठीक है। वाटर्स जो होते हैं, वाटर्स एंड सॉल्यूट्स, सॉल्यूट जो होते हैं, ठीक है, वाटर को छोड़ के सॉल्यूट्स में क्या हो गया, प्रोटीन्स हो गए, ग्लूकोज हो गए, वो सब क्या हो गया, सॉल्यूट्स हो गए, ठीक है। Solutes smaller than proteins, water and solutes smaller than proteins, protein से भी जो स्मॉलर सॉल्यूट्स है, ठीक है, प्रोटीन्स तो बड़ा सॉल्यूट हो गया, water and solutes smaller than proteins are forced through capillaries walls and pores of the glomerular capsule into the renal tubules, ठीक है।
तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि वाटर और solute smaller than proteins protein से क्या होता है? स्मॉलर होता है। वाटर और सॉल्यूट्स क्या होता है? प्रोटीन से क्या होता है? प्रोटीन मैक्रोमोलिक्यूल्स है। क्या प्रोटीन मैक्रोमोलिक्यूल्स है? तो क्या होता है? दोनों फोर्स्ड फोर्स्ड यहाँ से फोर्स के थ्रू फोर्स के थ्रू क्या होता है? कैपिलरीज वॉल एंड पोर्स के थ्रू क्या होता है? वो रीनल ट्यूब्यूल्स में आ जाते हैं, ठीक है? कहाँ आ जाते हैं? रीनल ट्यूब्यूल्स में। यहाँ से छन करके, कैपिलरी से छन करके कहाँ जाते हैं? ये हमारा रीनल ट्यूब्यूल्स में आ जाते हैं, ठीक है? वही हो गया फिल्ट्रेशन, फ़िल्टर के हो गए। और ट्यूब्यूलर रीएब्जॉर्प्शन तो नाम से ही पता चल रहा है कि यहाँ पे क्या होता है? रीएब्जॉर्ब्स होता है, ठीक है? तो किसका किसका? Waters, glucose, amino acids and needed ions are transported out of the filtrate into the tubule cells and then enter the blood capillaries blood, ठीक है? क्या होता है? जो ग्लूकोज है, अमाइनो एसिड है, right, glucose, amino acid, waters and needed ions are transported out the filtrate, transported out the filtrate into the tubule cells, ठीक है? ट्यूब्यूल सेल्स में चला जाता है और उसके बाद क्या होता है? एंड then capillary blood, और कैपिलरी ब्लड में उसके बाद चला जाता है, रीअब्जॉर्ब हो जाता है, ठीक है? तीसरा है tubular secretions, H plus, K plus, creatinine and drugs are removed from the peritubulars, ठीक है? पेरीट्यूबुलर से क्या होता है? H plus, K plus ions, creatinine का क्या होता है? रिमूवल्स होता है, वहाँ पे सिक्रीट हो जाता है। अब हम लोग डिटेल में देखते हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशंस क्या है, ठीक है? तो कैसे होता है, उसका मैकेनिज्म्स क्या है, तो यहाँ देखते हैं। This takes place through a semi permeable walls of glomerular capillaries and Bowman's capsules, ठीक है? This place place takes through semi permeable walls के थ्रू होता है, ठीक है, filtration. Next, the afferent arteriole supplying blood to glomerular capsule carries useful as well as harmful substances, ठीक है? जो एफरेंट आर्टियोल्स है, ठीक है, जो एफरेंट आर्टियोल्स है जो इधर से आता है, और ये जो हमारा बॉमेंस कैप्सूल है, ठीक है, और ये है इफरेंट है, ये है एफरेंट, ठीक है। तो क्या कर रहा है कि एफरेंट आर्टियोल क्या सप्लाई करता है? Blood to glomerular capsules carries useful as well harmful. तो एफरेंट में यूजफुल और हार्मफुल दोनों सबस्टांसेस किसमें होते हैं? एफरेंट आर्टियोल में, ठीक है। The useful substances कौन कौन से? Glucose, amino acids, vitamins, hormones, electrolytes, ions, etc, ठीक है। एंड द हार्मफुल सबस्टांसेस क्या है? Metabolic waste such as urea, uric acid, creatinine, ions, etc, ठीक है। ये सब क्या हो गया आपका? वेस्टेज हो गया, मेटाबॉलिक वेस्ट हो गया जिसको बाहर जाना है। ये glucose, amino acids useful substances जिसका क्या होना है, इसका क्या होना है? री एब्जॉर्प्शन होना है, ठीक है। और इसका क्या होना है? आउट होना, आउट होना, ये सब का क्या होना? आउट। नेक्स्ट देखते हैं, ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया।
The diameter of the efferent arteriole is narrower than the afferent arteriole, ठीक है। इफ्रेंट का जो डायमीटर, जो ये हमारा जो ग्लोमेरुलर कैप्सूल्स है, ये कैपिलरीज है, ठीक है। तो क्या कह रहा है कि efferent the diameter of the efferent arteriole is narrow, efferent का ज़्यादा नैरो, ये ज़्यादा नैरो है, जबकि क्या होगा एफरेंट थोड़ा उससे क्या होगा थिक होगा, ठीक है। Due to this difference in diameter of arteries blood leaving the glomerulus creates the pressure known as the hydrostatic pressure. यहाँ पे क्या होता है क्रिएट्स होता है, ठीक है। इस डिफरेंस के कारण से क्या होता है, due to this difference in diameter of arteries blood leaving the glomerulus creates the एक प्रेशर क्रिएट करता है जिसको क्या कहते हैं हाई हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर, ठीक है। नैरोवर होने के कारण वहाँ पे प्रेशर क्रिएट होता है, ठीक है। The glomerular hydrostatics pressure forces the blood to leaves the glomerulus resulting in filtrations of blood, ठीक है। A capillary hydrostatic pressures of about seven seven point three kilo pascals builds up in glomerulus, ठीक है। कितना बिल्ड्स अप होता है सेवन पॉइंट थ्री के pascals. However, this pressure is opposed by the osmotic pressures of blood uh, provided mainly by the plasma proteins about 4K, ठीक है, 30 mmHg, and by and by filtrate hydrostatic pressures of 2 pascals. Uh, hydrostatic pressures कितना है about 2 pascals. Plasma proteins का कितना है 4 के पास्कल्स, ठीक है। और ऑस्मोटिक्स का है हमारा, ऑस्मोटिक्स का है हमारा फोर के पास्कल्स ही ऑस्मोटिक्स, ऑस्मोटिक्स का। और हमारा ये कितना है ग्लोमेरुलर हाइड्रोटिक प्रोसेस का capillary hydrotic hydrostatics pressure seven point three है, ठीक है। तो हमारा यहाँ थ्री डॉक्यूमेंट थ्री डाटा मिल गया। अब ये हमारा the net filtration pressure is therefore, तो हमारा नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर कितना हो जाएगा ten M M H G, total हमारा ten M M H G हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, by the net filtration process of ten M M H G blood is filtered in the glomerular capsules, ठीक है। ब्लड कहाँ पे फिल्टर होगा ग्लोमेरुलर कैप्सूल्स में फिल्टर होगा। Water and other small molecules readily pass through the filtration slits but blood cells, plasma, proteins and other large molecules are too large to filter through, therefore remain in the capillaries. और जो बचे हुए रहते हैं लार्ज मॉलिक्यूल्स वहाँ कैपिलरीज में ही रह जाते हैं, ठीक है, जो लार्ज मॉलिक्यूल्स होते हैं। The filtrate containing large amount of water, glucose, amino acids, uric acids, urea, electrolytes etc in the glomerular capsule is known as the nephric ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट, ठीक है। जो लार्ज अमाउंट ऑफ फिल्टर वहाँ पे रह जाता है, कहाँ पर, कैप्सूल्स में, जो तो उसको क्या बोलते हैं, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट बोलते हैं, ठीक है। फिल्टर करके रह गया तो filter, the volume of filtrate formed by both kidneys and kidneys and each minute is called the glomerular filtration rate बोलते हैं, जी एफ आर, ठीक है। द क्या बोलते हैं, the volume of filtrate formed by the both kidneys each minute, each minute is called the glomerular filtration rate, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, in a healthy adult G F R is about 125 M L per minute, that is 180 litres of filtrate are formed each day by the two kidneys, ठीक है। तो टू किडनी से हमारा 180 लीटर्स, 180 लीटर कितना बनता है, तो 180 लीटर्स और 125 एम एल पर मिनट बनता है, ठीक है, पर मिनट फिल्ट्रेट होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सेलेक्टिव रीएब्जॉर्प्शंस क्या है, ठीक है। हमारा फिल्ट्रेशंस हो गया, अब सेलेक्टिव रीएब्जॉर्प्शंस देखते हैं। तो सेलेक्टिव रीएब्जॉर्प्शंस तो नाम से ही पता चल रहा है यहाँ पे क्या होगा, मिल क्या यहाँ पर क्या होगा, मॉलिक्यूल्स का रीएब्जॉर्प्शंस होगा, ठीक है, सेलेक्टिव मॉलिक्यूल्स का रीएब्जॉर्प्शंस होगा। तो as the filtrate passes to the renal tubules useful substances including some water, electrolytes and organic nutrients जैसे कि glucose, amino acids, vitamins, hormones E T C are selectively reabsorb from the filtrate back into the blood in the proximal convoluted tubule, यानी कि पी सी टी, ठीक है। पी सी टी में क्या होगा, वापस से रीएब्जॉर्ब हो जाएगा। The reabsorption of some substances is passive while some substances is actively transported, ठीक है। कुछ सबस्टांसेस पैसिवली हो जाएगा एब्जॉर्ब्स विदाउट एनर्जी का, और कुछ सबस्टांसेस में क्या होगा, एनर्जी का यूज होगा, ठीक है। Major portions of the water is reabsorb by the osmosis, ठीक है। और वाटर का रीअब्जॉर्प्शन कैसा होता है, ऑस्मोसिस प्रोसेस के थ्रू होता है, ठीक है। हम लोग देखते हैं ऑस्मोसिस प्रोसेस के थ्रू वाटर का, मेजर वाटर का रीअब्जॉर्प्शन होता है। Only sixty to seventy percent of filtrate reaches the Henle loop, ठीक है। हेनले लूप के पास कितना परसेंट फिल्ट्रेट पहुंचता है, sixty to seventy percent. Much of this specially water, sodium chloride, ठीक है। और उसमें से भी सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट में क्या रहता है, सोडियम वाटर क्लोराइड का होता है, ठीक है। Is reabsorbed in the loop, और लूप में क्या होता है, रीएब्जॉर्ब्ड हो जाता है। So that only Fifteen to twenty percent of the original filtrate reaches the distal convoluted tubule यानी कि D C T, distal convoluted tubule. More electrolytes are reabsorbed here, especially sodium. So the filtrate entering the collecting ducts is actually quite dilute. ठीक है, the main function functions of the collecting duct, जो लास्ट में हमारा ये जो हमारा ऐसे होता है ना, ऐसे होता है, ठीक है, ये हो गया पी सी टी, ये हमारा हो गया डी सी टी और यही हमारा हो गया सी टी, कलेक्टिंग डक्ट। ठीक है, लास्ट में हमारा क्या होगा, कलेक्टिंग डक्ट। ये हो गया ग्लोमी ग्लोमेरुलर कैप्सूल्स, ये हो गया हमारा कैपिलरीज, एफरेंट इफरेंट, ये हो गया लूप ऑफ हेनले, ये हो गया पीसीटी, ये ये हो गया डीसीटी, ये हो गया पीसीटी, सॉरी ये हो गया, ये होगा पीटीसी पीसीटी और ये होगा डीसीटी, डिसेंडिंग कलेक्टिंग डक्ट, ये पीसीटी, ठीक है, और ये हो गया collecting tubules. So the main functions of the collecting ducts is to reabsorb as much water as the body needs. ठीक है, nutrients such as glucose, amino acids and vitamins are reabsorbed by the active transport. Active transport means energy का यहाँ पर क्या होगा, ज़रूरत होगा। So vitamins are reabsorb. So यहाँ पर केयरफुली से देखो, ग्लूकोज, अमाइनो एसिड्स और विटामिन्स का रीअब्जॉर्प्शन होता है किसके थ्रू, एक्टिव ट्रांसपोर्ट के थ्रू, ठीक है, और पैसिव ट्रांसपोर्ट के थ्रू किसका, वाटर्स का रीअब्जॉर्प्शन ठीक होता है, ठीक है। पैसिव से किसका होता है, वाटर का होता है, और एक्टिव से ग्लूकोज, अमाइनो एसिड और विटामिन्स, ठीक है, जो आ, क्या होते हैं, मैक्रोमोलिकुल्स होते हैं, ठीक है। Positive charged ions are also reabsorb by the active transport, while negative charge ions are reabsorbed most often by passive transport, ठीक है। जो पॉजिटिवली चार्ज आयंस होते हैं उसमें एनर्जी की ज़रूरत होती है, जबकि निगेटिवली में कोई एनर्जी की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है, वो पैसिव पैसिवली ट्रांसपोर्ट हो जाता है, ठीक है। Water is reabsorb by the osmosis and small proteins are reabsorb by the pinocytosis, ठीक है। पिनोसाइटोसिस, पिनोसाइटोसिस का मतलब होता है कि यहाँ पर हमारा मॉलिक्यूल्स है वो आ, वो क्या करता है, मेम्ब्रेन्स को मेम्ब्रेन्स को ब्लड कैपिलरीज के मेम्ब्रेन्स को क्या करता है, पेनिट्रेट करके पेनिट्रेट करके वो क्या होता है, रीअब्जॉर्ब्स हो जाते हैं, ठीक है, उसी को क्या कहते हैं, पिनोसाइटोसिस, ठीक है। अब नेक्स्ट है हमारा tubular secretion. So tubular secretion takes place from the blood in the peritubular capillaries to the filtrate in the renal tubules, ठीक है। ट्यूबुलर सिक्रीशंस कहाँ होता है, takes place from the blood, blood से लेकर के इन द पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज से लेकर के filtrate in the renal tubule तक होता है, ठीक है। ब्लड के कैपिलरीज से लेकर के रीनल ट्यूब्यूल्स तक होता है। And can ensure that waste such as creatinine, Excess H plus protons and excess K plus sodiums ions are actively secreted into filtrate to be excreted, ठीक है, टू बी एक्सक्रीटेड। तो क्या करें, जो वेस्ट है हमारा creatinine, H plus hydrogen ions, K plus ions are actively secreted. हम लोग नेक्स्ट देखते हैं excess of sodium, excess of sodium ion is secreted in the tubules, ठीक है, and in exchange sodium ion is reabsorbed, otherwise it causes a clinical conditions called hyper, hyperkalemia, hyperkalemia cause करता है, ठीक है। यहाँ क्या करें, जो excess sodium ion potassium ion होते हैं सिक्रीटेड इन द ट्यूब्यूल्स, ठीक है, ट्यूब्यूल्स में सिक्रीट होते हैं, and in exchange sodium ions is reabsorbed, and in exchange sodium ion में क्या होता है, एक्सचेंज होता है हो जाता है और रीएब्जॉर्ब हो जाता है, ठीक है। अदरवाइज it causes, अगर ऐसा नहीं होता तो ये क्या कॉज करता है, conditions hyper, hyperkalemia, hyperkalemia. Next हम लोग अब देखते हैं the tubular secretions of hydrogen ions is very important in maintaining normal blood pH, ठीक है। हाइड्रोजन आयंस का सिक्रीशंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे बॉडी से निकलना, उसका सिक्रीट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अदरवाइज हमारा बॉडी में क्या होगा, पीएच लेवल इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है, पीएच लेवल इंक्रीज होगा, इसलिए पीएच लेवल को ब्लड में मेंटेन करने के लिए हाइड्रोजन आयंस का भी निकलना ज़रूरी है, ठीक है। नेक्स्ट है substances such as example drugs including penicillin, aspirin may not be entirely filtered out of the blood because of the short time it remains in the glomerulus, ठीक है, ये ग्लोमेरुलस में ज़्यादा टाइम तक नहीं रह सकते, इसलिए इसका क्या होता है, फिल्ट्रेशंस नहीं होता है। Such substances are cleared by secretions from the peritubular, peritubular capillaries into the filtrate within the convoluted tubules, ठीक है। Such substances are cleared by, कैसे क्लियर होता है, secretions from the peritubular capillaries से into the filtrate within the convoluted tubules में होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं the tubular filtrate is finally known as urine, ठीक है। ट्यूबुलर से जो फिल्टर होके बाहर निकलता है उसको क्या बोलते हैं, urine. The urine is usually, usually hypertonic होता है। यूरिन क्या होता है, हाइपरटोनिक। तो हाइपरटोनिक का मतलब क्या है, हाइपरटोनिक का मतलब क्या है, उसमें क्या होता है, सॉल्यूट्स क्या होता है, हाई होता है, ठीक है। हाइपरटोनिक का मतलब सॉल्यूट हाई और सॉल्यूट हाई और सॉल्वेंट लो, उसका मतलब क्या होता है, हाइपरटोनिक। अब हम लोग देखते हैं यहाँ पर continued as water solutes are reabsorbs the first loop first concentrates filtrate and then diluted. So यहाँ पर उसका प्रोसेस दिया हुआ है, फिल्ट्रेशन पूरा यूरिन फॉर्मेशंस को यहाँ से हम लोग देख सकते हैं, ठीक है। फर्स्ट है हमारा filtrate entering the nephron loop is iso isosmotic to both blood plasma and cortical interstitial fluid, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि फिल्टर हमारे यहाँ पर एंटर कर गया है, किसमें एंटर कर गया है, नेफ्रॉन लूप में यहाँ पर एंटर कर गया, ठीक है। और ये क्या हो रहा है, वाटर्स का रीएब्जॉर्प्शन हो रहा है यहाँ पर, वाटर का क्या हो रहा है, रीएब्जॉर्प्शन हो रहा है। यहाँ पर भी क्या हो रहा है, यहाँ पर एवरीवन यहाँ पे देखिए कि आ, ये क्या है, ब्लू कलर का पैसिव और रेड कलर का एक्टिव, एक्टिव ट्रांसपोर्ट शो हो रहा है, ठीक है। तो क्या क्या हो रहा है, वाटर का पैसिवली ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, वापस हमारे बॉडी में एब्जॉर्ब हो रहा है। और यहाँ पर एन ए सी एल जो है उसका भी एक्टिवली क्या हो रहा है, ट्रांसपोर्ट हो ट्रांसपोर्ट हो रहा है, ठीक है। सो ऐसे हमारा हो रहा है वाटर इम्परमेबल्स होता है नेफ्रॉन लूप, ये है लूप ऑफ हेनले। और सेकेंड में क्या, water moves out the filtrate in the descending limb down its osmotic gradient, this concentrate filtrate. और थर्ड में हमारा क्या है, थर्ड में हमारा यहाँ है filtrate reaches its highest concentrations at the bend of loop. यहाँ पर हाईएस्ट हो जाता है नेफ्रॉन लूप में ट्वेल्व हंड्रेड, ट्वेल्व हंड्रेड हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट ऊपर जाते हुए फिर क्या होता है, कंसंट्रेशन स्लो होने लगता है, सेवन हंड्रेड, फिर फोर हंड्रेड, फिर यहाँ पर क्या होता है, N A plus C L plus are pumped out of the filtrate, this increases the interstitial fluid osmolarity. यहाँ पे क्या होता है, पम्प्ड आउट हो। सो एवरीवन यहाँ पर सबस्टांसेस क्या है, जैसे ड्रग्स इंक्लूडिंग पेनिसिलिन वगैरह, एस्प्रिन वगैरह क्या होता है, entirely filter out of the blood, entirely filter out of the blood because of short times it remains in the glomerulus में शॉर्ट टाइम के लिए रहता है, ठीक है। नेक्स्ट है such substances are cleared by the secretions from the peritubular capillaries into filtrate within convoluted tubules में क्या होता है, ये क्लियर्ड हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है the tubular filtrate is finally known as urine. Tubular filtrate को ही हम लोग क्या बोलते हैं, यूरिन बोलते हैं। Urine is usually hypertonic in conditions होता है, ठीक है, यूरिन हाइपरटोनिक कंडीशंस। अब ये है हमारा डायग्राम्स, यहाँ पर देख सकते हो एवरीवन, ये हमारा क्या है, ग्लोमेरुलर कैपिलरीज और ये है कैप्सूल्स, ठीक है। ये एक एफ्रॉन, एक इधर से एफ्रॉन, ये इफ्रंट आर्टेरियोल है और ये है पीवीसी प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स, ये लूप ऑफ हेनले, ये डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स और यहाँ पे हमारा क्या होता है, कलेक्टिंग डक्ट होता है, ठीक है, कलेक्टिंग डक्ट होता है। ये लूप ऑफ हेनले है। सो हम लोग इसका एक वन बाई वन करके प्रोसेस देखते हैं। फिल्ट्रेट एंटरिंग द फिल्ट्रेट यहाँ पे एंटर करता है, ठीक है, एंटरिंग द कहाँ पर, कैपिलरीज में एंटर करता है। फिर वहाँ से ये कहाँ पे जाता है, P V C proximal convoluted tubule से होते हुए यहाँ पर आता है और यहाँ पर वाटर क्या होता है, मूव्स आउट हो रहे हैं वाटर पेसिवली। वाटर का रीअब्जॉर्प्शन कैसे हो रहा है, पेसिवली हो रहा है। फिर नेक्स्ट यहाँ पर हमारा क्या कंसंट्रेशन यहाँ पे हाई हो गया, ट्वेल्व हंड्रेड हो गया यहाँ पर। फिर वापस से क्या होने लगा, रिड्यूस होने लगे, ठीक है, वापस से कंसंट्रेशन रिड्यूस होने लगे। यहाँ पे एन ए सी एल का क्या हो रहा है, एक्टिवली रीअब्जॉर्प्शन हो रहा है। फिर यहाँ पर लाइट कंसंट्रेशन हो गया, लाइट कंसंट्रेटेड हो गए और यहाँ से फिर हमारा क्या होता है, कलेक्टिंग ट्यूब्यूल्स से होते हुए यूरिन का यूरिन का क्या होता है, यहाँ से हमारा फॉर्मेशन होता है। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं मिक्चुरेशन, ठीक है। तो मिक्चुरेशन क्या है, मिक्चुरी मिक्चुरेशन एक प्रोसेस है जो क्या होता है, you urinary जो ब्लैडर है हमारा, यूरिनरी ब्लैडर में जो यूरिनरी ब्लैडर में जो हमारा यूरिन स्टोर होता है, ठीक है, स्टोर होता है, कलेक्ट होता है, कलेक्शंस और उसके रिमूवल्स को, उसके रिमूवल्स को ही क्या कहते हैं हम लोग, मिक्चुरेशंस कहते हैं, ठीक है। तो the process of time to time collections and removal of urine from the urinary bladder is known as a micturitions. और क्या दिया है कि मोर देन अगर हमारे यूरिनरी यूरिनरी ब्लैडर में थ्री हंड्रेड एम एल से ज़्यादा यूरिन स्टोर हो गया तो वहाँ पे एक प्रेशर क्रिएट होगा, ठीक है, जो क्या होता है यूरिनेशन के लिए हम लोग को क्या करता है, डिज़ायर करता है, ठीक है, एक्टिवेट करता है। सो थैंक यू एवरीवन. अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तक के, तब तक के लिए बाय बाय।